यूटूब में जाकर सीटी न्यूज पलामू को सब्सक्राइब करें वो बेल आइटम धबा कर पाएं प्रमंड़ की ताजा खबरें सबसे पहले सबसे आदें कस्तूर्बा अवासी विद्धाले की ओचक निरक्षन करम में लातिहर जीला बिसुत्री उपाध्यक राजधाने यादो अज बालुमात प्रखंड में पहुँचे विद्धाले पहुँचकर उन्होंने भारी अनिमीत ताका खुला सा किया ग्यारवी की संचारित कक्षा में पहुँचकर जब उन्होंने भारत की वरतमान रास्पती का नाम पूछा तो कक्षा की कोई भी छात्राओं द्वारा सही जबाब नहीं दिया जा सका कमजोर सिक्षा और समान ग्यान के प्रस्टों का जबाब नहीं मिलने पर वे आग बबूला दिखे वहीं खान पान की सूची में आज तड़का के साथ फ्राइड रास पर उसुजाने की जगा घटिया क्वालिटी की दाल और रासन की चावल देख भी वे भड़क उठे दाले में मिली अनिमेताओं से उपायवित को अवगत कराने के साथ साथ आवसक करवाई के लिए मुक मंद्री को भी सुचित किया जाएगा बात बनाने का एक बिधी है कहने के मतलब गुनवता जुक पढ़ाई तो है ही नहीं यहाँ पर सरकार जितने भी रूपया खर्चा कर रही है इन लोग निरस्त कर रहा है रूपया को इन लोग सिर्फ घोटाला ही घोटाला सामने बिश्ब कर रहा है खाना में जहां तक बात है कि अभी डाल में आज तड़का था जो कि आनन फानन में हम लोग यह सही घुसे परिशर में आनन फानन में वहां दाल सिर्फ रखा गया लेकिन डाल बनाया हुआ था लोगों खाने के लिए जो पानी जिसा दाल था और दाल में भी कीड़ा था भू बोटा चावल है जो कि वो चावल सरकार के आवंटित नहीं हो सकता है उसमें भी कंकर था मने खाने का मतलब है कि छात्रें जो बेसिक सवालों के जवाब नहीं दे पाई हैं यह उन लोग सत पुछिये तो बाहर में जो पढ़ाई होती है वो पहलास लेके दूसरा कलास के ब अब इस्टेट इसका भी जवाब नहीं दे पाना मने यह सवाल उटता है कि आखि रहां कि पुछिक्षक लोग क्या करते हैं लेकिन भोजन में हमने मित्दा जो पाई यहां नबाटन जो हमें बताई कि आज की मिनो में का है आज का मिनो में अज का मिनो में फ्राइड आइस अज के अज में फ्राइडा तरदा और सलाद लेकिन भाइड दल नहीं में दल है यह पानी जैसा है तो मैं यह मानता हूं कि बच्चे के साथ भी आज जब्सक्राध नहीं मिलेगा तो वह बच्चे के मनसिक्त कैसी होगा है अज पिश्ट नहीं करें में कुछिक्षक किसे गलति माकूझे स्कूल बोबनु zij अलानों मैं ने सूर्ण को ऑनि ता क्षेती मिस का था इसक्वांचिय है, तो छसी को कसे भी तो श्कूल परबंधन जा समया है, क्वाधन को ही गलति मानते Oppor Mandと के जबाब जा समयता हुऊ सब्सक्राइब दाल में घून लगा हुआ है चावल में कंकड़ है चावल मोटा है तो सरकार इतनी खर्चा कर रही है जारखन के सकार चाहते हैं अच्छा दिक्षा ने अच्छा भोजल मिले